नमस्ते, मैं पल्लवी हूं और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। जिस बात का डर था वही हुआ। ठाकुरवाद के आरोप में एसटीएफ ने इस बार वो कर दिखाया है जिस बात का शुरू से ही डर था। ठाकुरवाद की एक लिस्ट वायरल होती है जिसमें ये बताया जाता है कि स्पेशल टास्क फोर्स जिस जिसमें सिर्फ और सिर्फ ठाकुर भरे हुए हैं, वो कहीं ना कहीं यादवों का एनकाउंटर कर रहे हैं, ऐसा mangesh yadav के एनकाउंटर के बाद चर्चा में आया था। बस आज सुबह तड़के चार बजे anuj pratap singh का एनकाउंटर किया गया और उनके एनकाउंटर के बाद सोशल मीडिया पर यह लिखा जाने लगा कि लो भैया, तुम्हारे कलेजे को तो ठंडक मिली गई होगी, इस बार किसी यादव को नहीं ठाकुर को मारा गया है। ये जो गोली है वो जाति देखकर नहीं चलती, ये बदमाशों पर चलती है, ये गुंडों पर चलती है, ये मवालियों पर चलती है और इस बार गोली ठाकुर पर चली है। तो अब तो तसल्ली मिल गई होगी। Akhilesh Yadav क्यों नहीं बोल रहे हैं? वो तो यादव के पक्ष में बड़ा बोलते हैं, वो बोलते हैं कि यूपी में एनकाउंटर हो रहा है, यादवों का एनकाउंटर हो रहा है। अब क्या Akhilesh Yadav अपनी चुप्पी तोड़ेंगे? क्या Akhilesh Yadav कुछ बोलेंगे? इस तरीके की चीजें लगातार लिखी जाए। मतलब anuj pratap singh जिसका आज एनकाउंटर हुआ सुबह तड़के चार बजे, एसटीएफ की टीम ने इसको एनकाउंटर में ढेर किया और इसके साथ जो एक बंदा था वो भाग खड़े हुआ, ऐसा एसटीएफ बता रही है। सोचने की बात यह है कि इधर गोली चल रही है, उधर गोली चल रही है, anuj pratap singh जो है वो ढेर भी हो जाता है और उसका एक साथी जो है वो भाग भागने में सफल भी हो जाता है। ऐसा ही mangesh yadav के साथ भी हुआ। mangesh yadav के साथ जब एनकाउंटर हुआ था उसका साथी जो है वो भागने में सफल रहा था और mangesh yadav का एनकाउंटर कर दिया गया था। और ये जो anuj pratap singh का एनकाउंटर है, ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि जो कहा, जिस बात का डर था वो हुआ, क्योंकि जब से mangesh yadav का एनकाउंटर हुआ है तब से एसटीएफ टीम में ठाकुरवाद का आरोप लग रहा था। आरोप लगाने वाले पत्रकार के खिलाफ एफआईआर तक दर्ज कराई गई, जिसने लिस्ट लिखाकर ये बताया कि स्पेशल टास्क फोर्स में तो सिर्फ और सिर्फ ठाकुर भरे हुए हैं। ये जो स्पेशल टास्क फोर्स है जो डाकुओं को पकड़ती है, जो मवालियों को पकड़ती है, जो गुंडों को पकड़ती है, इसमें ठाकुरवाद का राज है। इस तरीके की लिस्ट वायरल होने के बाद आज एक ठाकुर का एनकाउंटर कर ये बताने की कोशिश की जा रही है कि गोली किसी जाति को देखकर नहीं चलाई जा रही है। स्पेशल टास्क फोर्स जो है वो बेईमानों, गुंडों और मवालियों को खत्म करने के लिए बना गया है। किसी जाति, किसी धर्म, मजहब से इसका कोई लेना देना नहीं है। इस तरीके का जस्टिफिकेशन जो है वो सोशल मीडिया पर चलता दिखा। सुनकर, देखकर और पढ़कर इस बात की हैरानी हुई कि यहाँ सेलिब्रेशन इस बात का हो रहा है कि लो भैया, तुमने आरोप लगाया था ठाकुरवाद का, तो हम एक ठाकुर को गोली मार दिए। मतलब गोली मारना कौन सा न्याय है और कौन सा अपने करेक्टर सर्टिफिकेट को बेहतर बनाना है। आज फिर वही सवाल मैं कर रही हूं जो मैंने पिछली बार mangesh yadav के एनकाउंटर में भी किया था एनकाउंटर कोई समाधान नहीं हो सकता और एनकाउंटर कोई न्याय नहीं है। एनकाउंटर पैटर्न ही गलत है, चाहे वो यादव का हो रहा हो, मुस्लिम का हो रहा हो, या ठाकुर का हो रहा हो, या छत्री का हो रहा हो, या बनिए का हो रहा हो, एनकाउंटर ही गलत है, क्योंकि हमारे देश में सड़कों पर न्याय नहीं दिया जा सकता। न्याय के लिए न्यायिक व्यवस्था बनी हुई है और उसके लिए वकील हैं, जज हैं, न्यायिक प्रक्रिया है, संविधान है, बहुत कुछ है। सड़कों पर न्याय जो है वो कभी न्यायिक प्रक्रिया नहीं, वो गुंडा राज हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है, पर वो न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है। सड़कों पर एनकाउंटर बिल्कुल भी सही नहीं है, सड़कों पर गोली चलाना बिल्कुल भी सही नहीं है, चाहे वो पुलिस चला रही हो, चाहे वो गुंडे चला रहे हो। एक बात तो साफ है। बाकी मैं चाहती हूँ कि आप Anuj Pratap Singh के जो पिता हैं धर्मराज सिंह, उन्होंने क्या कहा वो भी सुनिए। उनकी, उनकी जो बाइट है उसमें एक मेन लाइन है, उसमें उन्होंने कहा कि चलो अब Akhilesh Yadav की इच्छा तो पूरी हुई। इस तरीके की बात धर्म, धर्मराज सिंह ने कहा। मैं चाहती हूँ आप वीडियो देखिए।
धर्मराज सिंह नाम है मेरा, ग्राम सभा जनापुर, थाना मोहनगंज, तहसील तिलोई, जिला अमेठी। Anuj Pratap Singh मेरा लड़का था, उसका सूरत में सिर्फ एक ही केस था और बाकी Sultanpur में नाम था। पुलिस ने उसको एनकाउंटर करके मृत घोषित कर दिया। हम लोगों को कोई भी जानकारी अभी इस विषय में नहीं है।
लास्ट में गांव में कब आया था ये?
तीन मई में आया था, चार जून को गए थे।
एक व्यक्ति सरकार लगातार जो है विपक्ष हमलावर था सरकार पर कि एक जाति विशेष को टारगेट किया जा रहा है, एनकाउंटर किया जा रहा है।
चलो Akhilesh Yadav जी का इच्छा तो पूरी हो गई, कम से कम ठाकुरों का एनकाउंटर एनकाउंटर करके उनकी इच्छा की पूर्ति तो हो गई। ठाकुर का भी एनकाउंटर हो।
तो ये जो है वो Anuj Pratap Singh के पिता धर्मराज सिंह हैं। इनका, इनका जो कमेंट है वो ये है कि चलो अब Akhilesh Yadav को की इच्छा तो पूरी हुई होगी, अब की बार एक ठाकुर का एनकाउंटर हुआ है। फिर वही बात जो है वो एक तरीके से सोशल मीडिया पर जो चल रहा था उसी को आगे बढ़ाने के लिए धर्मराज सिंह कहते नजर आए। अब ये बात पता नहीं कि सोशल मीडिया पर पहले ये बात चल रही थी या धर्मराज सिंह ने जब ये कहा तब से सोशल मीडिया पर ये बात चलने लगी। मुख्य आरोपी पांच थे, जिसमें से एक जो है वो Anuj Pratap Singh था। ये अमेठी का रहने वाला है और उन्नाव में सुबह चार बजे के आसपास जो है इसका एनकाउंटर किया गया, इसको मौत की नींद सुला दिया गया। अब ये बताया ये जा रहा है कि इसके पास से जो है वो दो बंदूक पाई गई, कई जिंदा कारतूस, कई मरी कारतूस और एक बैग में चांदी के कई आभूषण मिले हैं। इस तरीके की चीजें एसटीएफ बता रही है। इसका एक सहयोगी था जो भागने में सफल रहा। तो ये सारी चीजें सोशल मीडिया पर बताई जा रही हैं। एसटीएफ और पुलिस ने क्या कहा है वो भी सुनिए।
दिनांक अट्ठाईस आठ चौबीस को जनपद Sultanpur में भरत ज्वेलर्स की दुकान में हुई डकैती से संबंधित अभियुक्तगणों की आज दिनांक तेईस नौ चौबीस को एसटीएफ लखनऊ की टीम के साथ थाना अचलगंज उन्नाव क्षेत्र में मुठभेड़ हुई, जिसमें एक बदमाश घायल हुआ और दूसरा मौके का फायदा उठाकर भागने में सफल हो गया। घायल बदमाश की शिनाख्त Anuj Pratap Singh पुत्र धर्मराज सिंह निवासी ग्राम जनापुर थाना मोहनगंज जनपद अमेठी के रूप में की गई है, जो एक लाख का इनामिया था। घायल बदमाश को प्राथमिक उपचार हेतु 108 एम्बुलेंस के माध्यम से सरकारी अस्पताल में भेजा गया, जहां से उसे प्राथमिक उपचार के बाद जिला अस्पताल उन्नाव भेजा गया। जिला अस्पताल में अभियुक्त को चिकित्सक द्वारा मृत घोषित कर दिया गया। जिला फील्ड यूनिट की टीम व थाना अचलगंज पुलिस द्वारा अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
तो सुन लिया आपने। अब फिर हम वहीं लौट रहे हैं जहां से हमने शुरू किया था। सरकार पर जातिवाद का आरोप लगा लग रहा था। एसटीएफ जो सरकार की स्पेशल टास्क फोर्स है, जो शांति व्यवस्था बनाने का काम करती है, उस पर ठाकुरवाद का आरोप लग रहा था। ठाकुरवाद की लिस्ट वायरल हो रही थी और लिस्ट वायरल करने वाले पत्रकार पर एफआईआर भी दर्ज की गई। और जब उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई, उसके अगले ही दिन किसी ठाकुर का एनकाउंटर करके अपना अपना दामन साफ करने के लिए किसी ठाकुर का एनकाउंटर किया गया। और ये बताया जा रहा है कि लो भैया, हमारे नज़र से तो जो बेईमान है, जो बदमाश है, वो बदमाश है, वो किसी भी जाति किसी भी धर्म का हो। गोली जाति धर्म मजहब को देखकर नहीं, उसकी बदमाशी को देखकर चलती है, उसके उसके गलत काम को देखकर चलती है। इस तरीके से अपना दामन साफ करने का पूरा पूरा प्रयास किया जा रहा है और सोशल मीडिया पर यही चीज़ें चल भी रही हैं। और इसी बात की आशंका बहुत पहले से लगाई जा रही थी। कहा जा रहा था कि देखिए इन पर ठाकुरवाद का आरोप लग रहा है तो अगली बार कोई बलि का बकरा ठाकुर ना बन जाए। ये बात पहले से ही सोशल मीडिया पर टहल रही थी। इस बात की आशंका पहले से ही सोशल मीडिया पर लगाई जा रही थी कि अपना दामन साफ करने के लिए किसी को भी बलि का बकरा बना सकते हैं। इस तरीके की चीजें कही जा रही थी। और मैं ये बात फिर से दोहरा रही हूँ, चाहे किसी पर भी गोली चले वो बिल्कुल गलत है, वो न्यायिक संगत नहीं है। हमारे देश में न्यायिक प्रक्रिया है, देश में न्याय की व्यवस्था है। और एक बात आप समझिए कि न्याय का रास्ता जो है ना, वो हमेशा न्यायपालिका से होकर ही गुजरना चाहिए और वही सबसे सटीक और वही लोकतांत्रिक तरीका हो सकता है। सड़कों पर न्याय की व्यवस्था हमारे संविधान में नहीं लिखी हुई है और जो बुद्धिमान है वो इस चीज़ का हमेशा ही विरोध करेगा, चाहे वो mangesh yadav का एनकाउंटर हो, चाहे वो anuj pratap singh का एनकाउंटर हो, चाहे वो किसी बनिए का एनकाउंटर हो। एनकाउंटर प्रक्रिया ही गलत है। ये बात कहने की कोशिश मैंने पिछली बार जब mangesh yadav का एनकाउंटर हुआ था तब भी मैंने जो है वो कहा था और आज भी मैं कह रही हूँ। तो ये जो एनकाउंटर हुआ है उस पर mangesh yadav के पिता ने क्या कहा है वो भी सुननी, वो भी सुनने लायक बात है। mangesh yadav के पिता का आरोप है कि हर एनकाउंटर रात में ही क्यों हो रहा है, एसटीएफ जो है वो रात में ही क्यों एक्टिव हो रही है और हर एनकाउंटर तीन चार बजे के बीच में ही क्यों हो रहा है। तो सारे एनकाउंटर गरीब के ही क्यों हो रहे हैं? जो बड़े आरोपी हैं उनको कहीं ना कहीं सहानुभूति मिल जा रही है या उनको कहीं ना कहीं सिंपैथी मिल जा रही है, वो बच जा रहे हैं, लेकिन जिनके जितने एनकाउंटर हो रहे हैं वो गरीब के एनकाउंटर हो रहे हैं। तो ये mangesh yadav के पिता के आरोप हैं। वो कह रहे हैं, कई सवाल हैं उनके, वो पूछ रहे हैं कि रात में एनकाउंटर क्यों होता है, गरीब का ही एनकाउंटर क्यों होता है, और अगर सही तरीके से जांच हो तब सारी चीजें सामने आएंगी। तो यानी कि जो mangesh yadav के पिता हैं, जिनके खुद के बेटे का एनकाउंटर हो गया है, वो भी anuj pratap singh ठाकुर के एनकाउंटर होने पर विरोध कर रहे हैं और कह रहे हैं कि न्यायिक प्रक्रिया से जो है वो दंड मिलना चाहिए और ठीक से जांच होनी चाहिए। उन्हें भी ये एनकाउंटर फर्जी ही लग रहा है क्योंकि रात में एनकाउंटर जो है वो हर बार गलत साबित होता है। इस तरीके की बात जो है वो mangesh yadav के पिता उठाते हैं और सेम ऐसा ही कुछ सवाल जो है वो anuj pratap singh के पिता भी उठाते हैं। वो भी यही कहते हैं कि बड़े बदमाशों को सरेंडर करने, करने का मौका मिल जाता है और उनको कहीं ना कहीं शह मिल जाती है। तो जैसा सवाल mangesh yadav के पिता ने उठाया वैसा ही सवाल जो है वो anuj pratap singh के पिता ने भी उठाया है और वो बोला है कि जो बड़े आरोपी हैं उनको कहीं ना कहीं छूट मिल जाती है और मेरे पिता मे, मेरा जो बेटा है उस पर पहले एक जो है वो आरोप था और अब की दूसरा आरोप है, सिर्फ दो ही आरोप है। पहला आरोप सूरत में सूरत लूटकांड में हुआ था और दूसरा अभी Sultanpur पर है। एक लूटकांड के बाद दूसरे लूटकांड में उसका एनकाउंटर कर देना, इस तरीके के सवाल उनके हैं। इससे बड़े-बड़े और भी जो है वो लुटेरे बसे हुए हैं, बदमाश बचे हुए हैं और उनको कहीं ना कहीं शह मिल जाती है, वो आज भी जिंदा हैं। लेकिन मेरे बेटे के साथ एनकाउंटर, ये एक बड़ा सवाल जो है वो anuj pratap singh के पिता उठाते हैं। अब anuj pratap singh जो है वो एक लाख का जो है वो माफिया गुंडा था, नामजद जो है वो गुंडा था, इस पर जो है वो एक लाख का जो है वो इनाम रखा गया था। और जैसा आरोप ये दो पिता लगा रहे हैं वैसा ही कुछ आरोप सपा की तरफ से भी कहा जा रहा है। सपा की तरफ से ये कहा जा रहा है कि बड़े जितने भी अपराधी हैं वो सरेंडर करके आराम कर रहे हैं और छोटों के साथ इस तरीके का काम हो जा रहा है। उसके बाद वो बोल रहे हैं कि 30 किलोमीटर के अंदर ही सारे गुंडे क्यों घूम रहे हैं, वो 30 किलोमीटर के अंदर ही घूम कर कह रहे हैं कि आओ मेरा एनकाउंटर करो। मतलब ये बड़ा सवाल जो है वो सपा की तरफ से उठाया गया है। बाकी पूरी कहानी तो आपको पता ही होगी कि कैसे Sultanpur में भरत ज्वेलर्स की दुकान पर एक लूट होती है, दिन दहाड़े सुबह के समय ये लूट होती है। चेहरे को कवर करके गुंडे जो हैं भरत ज्वेलर्स की दुकान के अंदर घुस जाते हैं और वहां पर वो लूट को अंजाम देते हैं। जो दुकान के अंदर ग्राहक होते हैं उनको बंधक बनाते हैं और लूट का पैसा लेकर फरार हो जाते हैं। 28 तारीख को ये लूट हुई थी और तब से इस लूट में जितने लोग शामिल हैं उनके उनको ढूंढने के प्रयास में पुलिस दिन रात मेहनत कर रही है। जैसा दावा किया जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि पुलिस, एसटीएफ की टीम और सरकार बहुत एक्टिव है इस मामले में और लगातार कई लोगों को पकड़ा भी गया है, कुछ लोगों ने अपने आप को सरेंडर भी किया है, कुछ का एनकाउंटर भी हुआ है। बाकी आपको क्या लगता है कि ये एनकाउंटर प्रक्रिया जो न्यायिक नहीं है उस पर आपकी अपनी क्या राय है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और अपना दामन साफ करने के लिए इस बार किसी ठाकुर को जो है वो शिकार बनाया गया है कि आपको क्या लगता है कि किसी भी आरोपी को सड़क पर गोली मारकर न्याय देना, फैसला ऑन द स्पॉट न्याय देना, ये सही है या कानून न्याय दे, जज जज जो है वो आरोप तय करे? सोचने की बात है कि अगर जज किसी भी आरोपी को उम्र कैद दे देती है तो उस पर कभी सवाल नहीं खड़े होते हैं, क्योंकि वो जज ने दिया है, वो न्यायिक प्रक्रिया के अंतर्गत आता है, संविधान उसकी इजाजत देता है। लेकिन पुलिस किसी का एनकाउंटर कर दे और बाद में मान लेते हैं कि वो आरोपी नहीं साबित होता है, बस ऐसे ही उसका नाम सामने आ जाता है। क्योंकि जो ज्वेलर है, भरत ज्वेलर्स के जो मालिक है, उन्होंने कहा कि वो किसी आरोपी को पहचानते ही नहीं। तो ये जो नाम लगातार पुलिस की तरफ से आ रहे हैं जिनका एनकाउंटर हो रहा है, उसमें मान लेते हैं कि चूक बस गलती से किसी गलत का नाम आ जाए और उसका एनकाउंटर हो जाए तो क्या इसको ज़िंदगी लौटाई जा सकती है? क्या मरे हुए इंसान को फिर से लाया जा सकता है? और अगर ऐसा नहीं किया जा सकता है तो एनकाउंटर बिल्कुल सही नहीं है। बाकी आपको क्या लगता है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर करिए। बहुत ज़रूरी है कि किसी को भी सड़क पर न्याय ना दिया जाए। न्याय का रास्ता हमेशा न्यायपालिका से होकर ही गुजरता है, यही संवैधानिक प्रक्रिया है। बाकी हम प्ले स्टोर के माध्यम से भी आपसे जुड़ना चाहते हैं, हमारा ऐप जो है वो आप ज़रूर डाउनलोड करें। बहुत बहुत धन्यवाद।